तो फ्रेंड्स नमस्ते, आदाब एंड सत श्री अकाल। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त रोबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कटोरे वाले ब्लाउज़ की cutting और stitching. दोस्तों आज की वीडियो में केवल मैं आपको फ्रंट पार्ट का ही दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप कटोरी की cutting और stitching कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। बाकी अगर आप फुल डिटेल देखना चाहते हो कि Sada Blouse की cutting, अस्तर वाले ब्लाउज़ की cutting किस प्रकार से होती है, तो उन वीडियो का लिंक है जो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हो। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं कटोरी वाले ब्लाउज़ की cutting प्लस उसकी कटोरी किस प्रकार से सेट की जाती है आज की वीडियो में। दोस्तों ये देखिए, ये मेरे पास एक ब्लाउज़ है और इस ब्लाउज़ के नाप से ही हम ये कटोरी वाला ब्लाउज़ बनाएंगे। ये ब्लाउज़ है, ये है तीरे वाला ब्लाउज़, इसको बेल्ट वाला ब्लाउज़ भी बोलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसका मैं नाप लूँगा। ये देखिए इसकी जो लंबाई है, लंबाई है दोस्तों साढ़े चौदह इंच। और उसके बाद इसके जो सीने का नाप लेते हैं, तो सीने का नाप पर लेने का तरीका ये है कि सिलाई से आपको पकड़ना है और इसके ये देखिए ये टोटल दस इंच है, यानी कि इसका जो तैयार सीना है वो हमें रखना है चालीस इंच। इसकी दोस्तों जो कमर है, कमर इसकी तैंतीस इंच है। और इसका बेल्ट का साइज़ देखिए क्या है, बेल्ट इसकी तीन इंच इधर से है और दो इंच इसकी इधर से है। तो दोस्तों कटोरी वाला ब्लाउज़ कभी भी आप बनाते हो तो आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, कटोरी वाले ब्लाउज़ में बेल्ट लगेगी ही लगेगी। अगर आप चाहते हो कि कटोरी वाला ब्लाउज़ बनाऊं और उसमें बेल्ट ना लगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो कटोरी वाले ब्लाउज़ में आपको बेल्ट लगानी ही पड़ती है। तो सबसे पहले हम काटेंगे इसका फ्रंट। ये मेरे पास ब्लाउज़ का पीस है, इसको मैंने इस प्रकार से डबल बिछा दिया है। ये किनारी वाला हिस्सा आपको अपनी तरफ रखना है और ये बंद वाला भाग आपको उस तरफ रखना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं लगाऊंगा एक निशान, ये वाला। इस निशान को लगाने का मतलब ये है, जैसे ये कपड़े में छोटा बड़ा ये गैप आ रहा है, इससे हम इसकी cutting कर देंगे, गैप बिल्कुल बराबर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों एक निशान हम लगाएंगे इधर। ये जो निशान मैं लगाऊंगा ये निशान है लगभग डेढ़ इंच का। अब दोस्तों इस निशान, ये जो निशान है, इस निशान का मतलब है कि इस जगह से इसकी फोल्डिंग हो जाएगी। अब दोस्तों सबसे पहले हम इसकी स्टार्टिंग करेंगे नीचे से ही, क्योंकि जब हमने बेल्ट का नाप लिया था तो बेल्ट की जो चौड़ाई थी आपको दिखा देता हूँ मैं किस हिसाब से। ये देखें, ये जो बेल्ट होती है इस जगह से जो बेल्ट की चौड़ाई तीन इंच है और इधर से दो इंच है, तो आपको बेल्ट का निशान इधर से लगा लेना है। ये जो बेल्ट है इसकी, ये देखें दोस्तों, ये तीन इंच इधर से आ रही है, लगभग साढ़े तीन इंच के करीब है ये। तो आपको जो है साढ़े तीन की जगह चार इंच लेना है, ये देखें, क्योंकि आधा इंच इसमें मार्जिन भी चला जाएगा बेल्ट में। और इधर से जो बेल्ट है इसकी वो है दो इंच, तो दो की जगह आपको ढाई इंच लेना है, क्योंकि आधा इंच मार्जिन में चला जाएगा। तो दोस्तों ये तो हो गया इसकी बेल्ट का निशान।
इस प्रकार से आप एक बेल्ट का निशान लगा लें। अब फ्रेंड्स मैं लूँगा इसकी लंबाई का नाप। लंबाई जो लेनी है आपको इस जगह से लेनी है, क्योंकि इस जगह से इसने फोल्ड होना है। लंबाई है दोस्तों इसकी, ये देखिए साढ़े चौदह इंच लंबाई है। तो साढ़े चौदह की जगह आपको जो लंबाई रखनी है दोस्तों वो रखनी है आपको, ये देखें पंद्रह इंच, क्योंकि आधा इंच उसमें ऊपर मार्जिन भी जाएगा। तो आप पंद्रह इंच पे एक निशान लगा लें। तो दोस्तों अब मैं आपको दोबारा बता देता हूँ जो अब तक मैंने करा है। ये जो निशान है, ये निशान cutting का है, ये फोल्डिंग का है, ये इसकी बेल्ट का मैंने साइज़ निकाल दिया है। जर्नली इसी साइज़ की बेल्ट कटती है। यही फार्मूला बेल्ट निकालने का। आपको इधर से बेल्ट जो रखनी होती है साढ़े तीन, तीन इंच के करीब आप रख सकते हो, इधर से दो इंच रखना होता है। अब दोस्तों जनरली जो भी शोल्डर्स वगैरह होते हैं, शोल्डर का नाप हम पाँच सात आठ दस इंच के गला जो भी होता है, हम उसका जो शोल्डर रखते हैं छः इंच ही रखते हैं। वो छः इंच का जो शोल्डर होता है बिल्कुल एकदम सफिशिएंट रहता है सात आठ नौ दस इंच के गले तक। अगर किसी का पीछे से गला किसी ने शॉर्ट पहनना हो, एक इंच दो इंच या फिर कॉलर वाला गला हो, तो जितना भी शोल्डर होता है उतना ही आपको नाप लेना होता है, क्योंकि इसका जो गला पीछे से कम से कम आठ के करीब है, तो इसलिए मैं शोल्डर छः इंच ही ले रहा हूँ। उसमें छः इंच ये रखना है। और आर्म होल निकालने का फार्मूला बिल्कुल आसान है। अगर आप यहाँ से छः ले रहे हो तो आपको इधर से आधा इंच बढ़ा कर लेना है, यानी कि इधर से आपको साढ़े छः लेना है। और इस प्रकार से दोस्तों छः इंच इधर और छः इंच आप निशान इधर लगा कर इनको आपस में मिला दें। ये निशान आपस में मिला दिए मैंने, और ये निशान मैं लगाया था साढ़े छः पर। ये देखिए आप साढ़े छः पर एक निशान लगा दें इस प्रकार से। तो दोस्तों इसका हो गया है शोल्डर, ये हो गया इसका आर्म होल। क्योंकि दोस्तों इसका जो सीने का तैयार नाप था जो मैंने नापा था वो था दस इंच, तो आपको दस इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए इसकी जो कमर है दोस्तों, कमर थी इसकी तैंतीस इंच, और तैंतीस का चौथाई पार्ट बनता है सवा आठ, तो ये देखिए सवा आठ पे मैंने निशान लगा दिया है। और इसके अलावा दो इंच हमें मार्जिन लेना होता है एक्स्ट्रा, और दो इंच आप मार्जिन इधर एक्स्ट्रा ले लें। अब इन निशानों को आपस में मिला दें, यानी कि ये जो निशान है इस निशान पे तो फिटिंग की सिलाई आ जाएगी हमारी। ये दस इंच है, ये इसकी कमर हो गई, और ये दो इंच एक्स्ट्रा हम मार्जिन एक्स्ट्रा रखते हैं हर ब्लाउज़ में। <clears throat> तो दोस्तों अब तक ये निशान मैंने लगाए हैं, ये हो गया इसका शोल्डर, आर्मोल, इसका सीना, और ये कमर, ये बेल्ट। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, एक निशान आपको लगाना है इस जगह पर।
और इस जगह से आपको देनी है इसकी गोलाई। ये जो गोलाई आपको देनी है, इस जगह से आपको एक इंच लेकर चलना है और इस एक इंच वाले निशान को आपको आपस में इस तरह से मिला देना है। अब तक दोस्तों ये जो निशान है, ये एक नॉर्मल blouse के निशान है बेल्ट वाले के। अब इसमें से जो कटोरी का नाप निकालना है वो कैसे निकालना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसका पहले मैं गले का निशान लगा देता हूँ दोस्तों। गले की जो नॉर्मल चौड़ाई होती है आगे से वो हम रखते हैं साढ़े पाँच। ये देखिए, ये हो गया ढाई और एक पॉइंट। गले की जो गहराई रखनी है वो साढ़े छः और इस जगह से आप ये देखिए ढाई और एक पॉइंट पर निशान लगा दें और इन निशानों को आपस में मिलाएं। तो इस प्रकार से पूरी जो मार्किंग है अभी तक एक नॉर्मल blouse की है, परंतु दोस्तों हम बना रहे हैं कटोरी वाला blouse. तो कटोरी वाले blouse का फार्मूला अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कैसे हमने यूज़ करना है। दोस्तों ये जो cutting है इस जगह पर हो जाएगी। अब इस जगह से cutting करने के बाद हमें करना क्या है, इस जगह से दोस्तों ध्यान से देखें आप, ये वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट से हमको लेके चलना है इधर से ढाई इंच। ढाई इंच पर आपको एक निशान लगा देना है। ये जो गला है, गले आपका इस जगह से cutting होगी, इस जगह से आपको एक इंच ऊपर लेना है और इस जगह ये जहाँ पर ये कमर की इसकी फिटिंग आएगी इस जगह से आपको तीन इंच एक निशान लगाना है। अब ये तीन निशान में लगाएं दोस्तों, एक दो तीन, इन तीनों निशानों को आपको आपस में मिलाना है इस प्रकार से। बस इतना सा काम करना है दोस्तों। इधर से आपको लेना है आर्मोल वाला जो ये इसका पॉइंट है जो, इस जगह से आपको ढाई इंच लेना है। इस जगह से जो फिटिंग वाली जो जगह है ये, इस जगह से आपको तीन इंच इधर से कम करना है और ये जो गला है गले वाली जगह से आपको एक इंच ऊपर लेना है और इसकी आपको कर देनी है cutting. ये जो इसकी बेल्ट है, इसकी बेल्ट वाली जगह से भी आप इसकी cutting कर दें। cutting करते समय दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, जब भी आप बेल्ट वाली जगह से cutting करो तो ये जो निशान है इस निशान पर आपको cutting नहीं करनी। cutting के लिए आपको थोड़ा सा इसको एक्स्ट्रा लेकर चलना है। अब इस प्रकार से दोस्तों ये तो हमारी बेल्ट भी इसकी निकल आई, जो जिसका तीरा जिसको हम बोलते हैं। अब ये जो है मैंने निशान लगा रखा है, इस निशान पर आपकी इसको cutting करनी है।
तो दोस्तों इस प्रकार से ये देखिए, ये जो है हमारा जिसको हम कटोरी बोलते हैं, कटोरी वाली जो जगह है ये निकल आई है। अब ये जो कटोरी इसकी निकली है दोस्तों, इस कटोरी को इस प्रकार से फिट करना होता है। अगर आप इस कटोरी को इसके अंदर फिट कर दोगे तो ये किसी भी तरह से इसमें फिट नहीं बैठेगा। ये केवल एक छोटा सा डेमो है। जो मेन कटोरी होती है वो अब अलग से इसकी cutting हम करेंगे, कैसे होगी वो देखें। कटोरी निकालने के लिए दोस्तों करना क्या होता है, देखें आप। ये जो कटोरी हमने निकाली है, इस कटोरी को इसके ऊपर रखना है बिल्कुल इस प्रकार से। इस चीज़ को थोड़ा सा आप ध्यान से समझना है दोस्तों, कटोरी की जो cutting होती है वो किस प्रकार से हम करते हैं। ये जो कटोरी मैंने काटी है, ये कटोरी वेस्टेज है, ये कटोरी उसमें फिट नहीं बैठेगी, कटोरी दूसरी कटती है। उसके लिए ये जो कटोरी निकली है इसकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसके बिना हम दूसरी कटोरी नहीं काट सकते। तो इसके लिए करना क्या है दोस्तों, आपको इस प्रकार से इसको रखना है। अब इसमें जो फार्मूला यूज़ करना है वो देखें कैसे होगा। ये जो कटोरी है, ये देखिए मैं निशान लगा रहा हूँ इसमें। ये जो हमारी गले वाली शेप है, इस जगह से मैंने गला काटा था। अब आपको करना क्या है दोस्तों, इस जगह से आपको आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है और इस जगह से आधा इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है। यानी कि ये जो गले वाली जगह है, दोनों तरफ से आपको आधा आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए आधा इंच पे मैंने एक्स्ट्रा निशान लगा दिया, एक इधर और एक इधर। इसके बाद आपको एक इंच इधर से एक्स्ट्रा करना है। ये देखें दोस्तों, ये एक इंच मैंने इधर से एक्स्ट्रा बढ़ा दिया है और एक इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा बढ़ाना है। तो इस प्रकार से दोस्तों अब करना क्या है, ये जो मैंने आधा इंच इधर से एक्स्ट्रा लिया था, इस निशान को इस निशान के साथ मिलाना है। और इसी तरह से ये आधा इंच था जो आधा इंच इधर से मैंने बढ़ाया था और इधर से एक इंच बढ़ाया था, इस आधा इंच को यहाँ से बढ़ाते हुए धीरे धीरे से हल्का हल्का उस एक इंच वाले निशान पर जाके आपको मिलाना है। अब फ्रेंड्स इधर से भी मैंने बढ़ा दिया है एक इंच, एक इंच इधर से बढ़ाया है और आधा आधा इंच मैंने इधर से बढ़ा दिया है। और इसके अलावा अब आपको करना क्या है, अब आपको इस वाली जगह से नीचे से इस जगह से आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। और इसका आप सेंटर नापे कितना है, ये टोटली इस समय दोस्तों आ रहा है, देखिए ये आ रहा है पौने आठ के करीब। और पौने आठ का जो आधा बनता है दोस्तों वो बनता है चार में एक पॉइंट कम। तो आपको बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगा देना है और इन निशानों को आपको आपस में मिलाना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स अब ये जो हमारी कटोरी निकली थी पहले वाली, इस कटोरी का हमारा जो काम था वो ख़त्म हो चुका है। अब जो इसकी मेन कटोरी बनेगी, ये इसकी मेन कटोरी है दोस्तों। अब इस कटोरी पे हम करेंगे इसकी cutting.
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये जो इसकी कटोरी है इसके अंदर आराम से ये फिट आ जाएगी किस प्रकार से। ये देखें, ये सिलाई बिल्कुल इसके साथ बिल्कुल बराबर आ जाएगी जब इसको हम अटैच करके लगाएंगे। और अब इसके बाद दोस्तों जब ये कटोरी आप काट लेते हो तो आपको करना क्या है, कटोरी वाले ब्लाउज़ में सिर्फ एक ही प्लेट्स डलती है, वो भी बिल्कुल सेंटर में। प्लेट डालने के लिए करना क्या है आपको, इस प्रकार से दोस्तों आपको तीन इंच की प्लेट लगानी है। बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगाएं आप और डेढ़ इंच इधर से और डेढ़ इंच इधर से, यानी कि जो प्लेट डलेगी इसमें टोटल डलेगी तीन इंच की। इस प्लेट का जो आपको निशान इस प्रकार से लगाना है। ये बिल्कुल सेंटर में दोस्तों एक प्लेट डलेगी, इसको आपको इस प्रकार से पकड़ना है और ये दोनों को जो कट हैं इन दोनों कट पे आप एक इस तरह से आपस में मिला लें और ये जो प्लेट इस प्रकार से डल जाएगी। जब ये प्लेट डलेगी तो दोस्तों इस प्रकार से इसका जो है कटोरी वाला लुक आ जाएगा और ये आराम से इसके अंदर फिट हो जाएगा। देखें दोस्तों कैसे, ये देखिए इसको आप यूँ पकड़ें और इस तरह से इसके अंदर फिट हो जाएगा। ये तो इसका कटोरी वाला पार्ट बन जाएगा और ये जो बेल्ट है इसकी, इसके नीचे लग जाएगी। तो दोस्तों ये किस प्रकार से लगती है ये आपको मैं stitching करके बता देता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, सबसे पहले मैं लगाऊंगा ये जो कटोरी cutting कर रखी है इसमें लगाऊंगा मैं ये जो निशान लगाए थे इस पर प्लेट्स लगानी है। इसी तरह से दूर से वाला जो पार्ट्स है उसको भी पकड़कर हम इसमें प्लेट्स लगाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से ये जो है सिर्फ एक ही मैंने प्लेट लगाई है और एक प्लेट में इसका जो कटोरी वाला लुक है एकदम शानदार लुक इसका आ गया है। अब चाहो तो दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी आप चाहो तो अंदर से cutting भी कर सकते हो, जैसे कि मैंने इसकी cutting कर दी है। अब फ्रेंड्स इनको जोड़ना है हमने इसके पार्ट्स में, वो कैसे जुड़ेगा देखें। ये तो था इसका आगे वाला पार्ट्स, अब इसकी इसके साथ इस प्रकार से सिलाई हो जाएगी और इस वाले हिस्से की जो सिलाई है इस वाले में हो जाएगी। तो पहले मैं आपको ये वाला जोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए इसको इस प्रकार से उठाना है। और आपको ये देखिए सिलाई लगानी है और आधा इंच का मार्जिन लेकर चलना है।
तो दोस्तों ये देखिए सिलाई लगाने के बाद इसका जो लुक है ऐसा आ जाएगा। पहले मैं दूसरे में भी सिलाई लगा लेता हूँ, उसके बाद आपको दोनों को मैं दिखाता हूँ। इसको इस प्रकार से पकड़ते हुए आपको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये देखिए केवल एक ही प्लेट में इसका बहुत बढ़िया ये जो कटोरी वाला लुक आ जाता है, जिसको हम कप भी बोलते हैं। बिल्कुल शानदार एक ही सिलाई में इसका कप बन जाता है। उसके बाद इसको मैंने इसके साथ अटैच कर दिया है। अब रह गई इसमें बेल्ट। बेल्ट लगाने के लिए दोस्तों ये सिंपल सा फार्मूला है। आपको ये जो बेल्ट है इस प्रकार से लगानी है, इसको इसके साथ अटैच कर देना है और इसको इसके साथ अटैच कर देना है। बेल्ट लगाने के लिए याद रखें ये चौड़ा वाला हिस्सा है, यानी कि जिधर से साढ़े तीन इंच भी लिया था मैंने वो आएगा हुकाई वाली जगह पर, और जो दो इंच वाली जगह है उस उधर आएगा ये जो हमारी कमर की शेप होती है। तो दोस्तों ये सिलाई इस प्रकार से लगेगी, इसको पकड़ के इस प्रकार सिलाई लगा लेनी है और इसको पकड़ के ऐसे सिलाई लगा लेनी है। दिखा देता हूँ मैं आपको। दोस्तों देखें ये बेल्ट है, इसको इस प्रकार से पकड़ना है। और बेल्ट लगाने के बाद इस तरह से दोस्तों ये इसका कप हो गया, ये इसकी बेल्ट हो गई। अब दूसरी तरह दूसरी वाला जो पार्ट है इसका, उसमें भी आपको इसी तरह से ये देखें बेल्ट को लगा देना है। हम्म। हम्म। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार से इसकी जो बेल्ट थी मैंने cutting करी थी वो भी साथ में अटैच कर दी है, और ये जो हमारा कटोरी वाला ब्लाउज़ है इसका आगे वाला हिस्सा तैयार है। अब मैं आपको इसका थोड़ा नाप भी दिखा देता हूँ किस प्रकार से। ये देखिए दोस्तों आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा और उसके बाद जो लंबाई हमारी बनेगी साढ़े चौदह इंच, इस जगह पर से आप इसको फोल्ड कर देंगे। और इसका जो सीने का नाप होगा वो देखिए दस इंच, और जो कमर होगी वो होगी तैंतीस इंच। इस जगह से इसकी कमर और फिटिंग के निशान लग जाएंगे। तो दोस्तों ये था सिंपल सा तरीका कटोरी वाले ब्लाउज़ की cutting का और इसका जो फ्रंट पार्ट को जो मैंने आपको तैयार करके दिखाया है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।